कर दिया है उनके 2020 की flagship chipset का updated version जो की है snapdragon 865 plus यह उसी तरह है जिस तरह पिछले साल का जो flagship chipset था 855 एंड उसका upgraded version 855 plus तो similar snapdragon 865 and 865 plus यह है 2020 के ना fastest android chipset सो यह चोजना snapdragon 865 plus यह based 3.1 GHz जो कि 10% faster snapdragon 865 से GPU में and CPU में दोनों में 10% faster normal 865 से सो इसे के साथ ना Asus जो कि आप जानते ही हो जो कि आप पहुत ही popular company है Asus ने भी officially announce कर दिया है कि जो उनका upcoming smartphone है जो कि है Asus ROG 3 जो कि बहुत ही जल्द globally launch होने वाला है वो officially वर्ल्ड का first smartphone है जिस पर कि आपको यह processor देखने मिलेगा Qualcomm Snapdragon 865 Plus यह official है so आज की वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा Asus ROG Phone 3 के बाहरे में इसकी परी specification इसकी pricing और इसकी launch डेट जो की इंडिया में भी ना भोचल लाँच होने वाला है जो आज की वीडियो का आगरे तक जरूर देखना जाता details जानने के लिए पहले बात कर लेते हैं इसके launch date की तो नहीं यह जो smartphone है Asus ROG Phone 3 यह लाँच हो रहा है 22 July यानि 22nd of July वर्लवाइड और वर्लवाइड के साथ-साथ यह इंडिया में भी लाँच होगा एक online event के त्रू तो बाकी details हम ना वीडियो के आखरे में बात करेंगे पहले जल्दी से इस rate भी देखने मिलेगा और यह protected रहेगा Corning Gorilla Glass 6 protection के साथ डिस्प्ले के मामिले में आपको ना टॉप क्लाश डिस्प्ले देखने मिलता है एक दम flagship लाइक इस पर आपको एक और डिस्प्ले भी देखने मिलेगा प्लस इस पर आपको 144Hz का refresh rate भी देखने मिलेगा डिसाइन के बाद के तो डिसाइन यह लूमस्स सिमिलर होगा यहां फिर शायद थोड़ा अलग डिसाइन है डिसाइन पे ना कोई कर्फरमेशन है नहीं पर इतना तो है आपको इसमें आलोजी की ब्रांडिंग बराबर देखने मिलेगी विद आर्जी लाइटिंग प्लस आ आपको 64 Megapixel का triple rear-facing camera जो प्रामेरी लेंस वो है 64 Megapixel जो secondary camera है वो 13 Megapixel का ultra wide-angle camera है और जो 3rd camera है वो है 8 Megapixel depth या फिर macro उसके आपको एक selfie camera भी देखने मिलता है जो की है 13 Megapixel की selfie अब बात कर लेते हैं मुद्दे की बात जो की है performance जैसे मैंने आपको पहले अल्ड़ेडी बता ह है कि नहीं यह होगा वर्ल्ड का first smartphone जो कि officially आएगा Qualcomm Snapdragon 865 Plus processor के साथ जो की 10% faster है जो की normal 865 है एंड RAM ROM की बात कर ले तो जो इसका base variant होगा वो होगा 8GB of RAM and 128GB of internal memory यह इसका base variant होगा आप बात कर ले battery की तो battery आपको बड़ी battery देखने मिलेगी जो की है 6000 mAh की battery with hyper charging 4.0 आसान शब्दों में को तो इस पर आपको 30W की fast charging पर देखते मिलती है एंड एक USB Type-C port so यह है quick specification of SSROC phone 3 and एक honest opinion दूँ मैं अब यह phone launch नहीं हुआ है फिर भी मैं इच्छे दावा के साथ करे सकता हूग यह न अब तक का best gaming android smartphone होने वाला है क्योंकि अगर आपको एक Android में कोई gaming smartphone चाहिए क्योंकि जो आप देखते होंगे कई सारी streamers iPhone prefer करते है gaming के लिए over android phone so आपको अगर पैसे है तो आप खरी सकते है iPhone 11 iPhone 12 जो भी आपका मन चाहिए पर अगर आपको पैसे नहीं आपको एक Android phone चाहिए so srg phone 3 best smartphone हने वाला है gaming के लिए क्योंकि ना कि सिस्क में आपको 865 प्लेस मिल रहा है इसलिए यह best gaming smartphone है बलकि इसमें आपको additional features भी देखने मिलेगा जैसे आपको high refresh rate देखने मिलता है 144 hertz जो कि अब तक किसी पी normal smartphone में नहीं है प्लेस इसमें आपको एक cooling fan भी देखने मिलता है rare site में जैसे ना Asus ROG 2 में तो 3 में भी आपको अपकोस देखने मिलेगा और इसके अलावा आपको additional internal features देखने मिलेगा है जो कि ना PUBG के साथ collaborate करेके Asus लाता है जैसे Asus के ना ROG Phone 2 में था उसी थरा ना Asus ROG Phone 3 में भी आपको कुछ additional features देखने मिलेगा यानि overall बहुत ही optimized रहेगा gaming के लिए यह थी एक छोटी सी वीडियो Asus ROG Phone 3 के उपर आप बाकी detailed वीडियो में लाओंगे जब phone officially launch हो जाएगा आज के लिए इतना ही I hope कि आपके छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी अगरी वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रू करना अगर आपके मिले कोई पीडियो आटे स्मार्टफोन के रिगा निक तो आप हमें comment section में पूस सकते हो और हमारी चैनल को subscribe ज़रू करना share ज़रू करना और मैं आपको मिलता अगले किस एक वीडियो पे